hi everyone, Ek Bar fir se aap sabhi ka furniture tech की video में स्वागत है। तो आज का video on demand है, या आप ही की डिमांड पे ये video तैयार किया गया है। कुछ टाइम पहले मैंने एक video बनाया था कि drawer को चैनल से कैसे बाहर निकाले, तो मैंने उसमें कंप्लीट बताया था और उसमें ये भी बताया था कि drawer हो या आपका कीबोर्ड हो कंप्यूटर टेबल का, या फिर आपका किचन बास्केट क्यों ना हो, सभी का प्रोसेस सेम होता है। लेकिन मुझे आप लोगों का इतना प्यार मिला उस video पे, लाइक कमेंट अच्छे अच्छे आए हैं, तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद उस video पे इतना प्यार देने के लिए। और आप ही के कमेंट आ रहे थे कि सर आपने ये तो बता दिया कि drawer को कैसे निकाले, आप एक बार kitchen trolley के बारे में भी बताएं। आपका प्रोसेस सेम है, लेकिन फिर भी आप एक बार kitchen trolley के बारे में हमें विस्तार से समझाएं और उसका प्रोसेस बताएं, उसको कैसे बाहर निकालते हैं और उसको लगाने का भी तरीका हमें बताएं। तो ये video आप ही की डिमांड पे तैयार किया गया है। चलिए आज का video शुरू करते हैं। अब जैसे कि आप ये टेलीस्कोपिक चैनल देख रहे हो, ये 18 इंच का टेलीस्कोपिक चैनल है, जो बास्केट के अंदर लगता है वो 20 इंच का होता है, सेम ऐसा ही होता है, क्वालिटी वाइज डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। चलिए अब हम आपको प्रैक्टिकल बताते हैं कि इसको कैसे kitchen trolley से बाहर जो निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं। मेरे पास ये वर्कशॉप पे एक कैबिनेट रखा हुआ है, ये trolley का है, ये बास्केट है, जैसा कि आप अभी देख रहे हो, ये kitchen trolley का बास्केट है, ये सैंपल के लिए रखा हुआ है। चलिए हम आपको प्रैक्टिकल बताते हैं। अब जैसे कि आप ये जो लॉक देख रहे हो, राइट हैंड वाला जो लॉक है ये रेड कलर का है, किसी में ब्लैक कलर का होता है और किसी में वाइट कलर का होता है। प्रोसेसिंग सभी का सेम होगा, एक बार फिर से बता रहा हूँ आपको, प्रोसेस सभी का सेम होता है। जैसे कि आप ये राइट हैंड वाला जो लॉक है इसको आप नीचे की साइड को पुश करके रखोगे, आप होल्ड रखना है थोड़ी देर के लिए, 2 से 3 सेकंड के लिए आपको इसको होल्ड रखना है। और ऐसे ही अपना जो लेफ्ट हैंड वाला है, जो ये तो हो गया राइट हैंड वाला, जो नीचे की साइड को आपको होल्ड करके रखना है। और ये वाला जो है ये अपना है लेफ्ट हैंड का, लेफ्ट हैंड वाले को आपको ऊपर की साइड को होल्ड करके रखना है। तो लेफ्ट हैंड वाले को ऊपर की साइड को आपको होल्ड करके रखना है 2 से 3 सेकंड, और राइट हैंड वाले को आपको नीचे की साइड को होल्ड करके रखना है 2 से 3 सेकंड। अभी दोनों को जब आप होल्ड करोगे, आपका जो किचन का जो बास्केट है ये वाला, ये ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि बाहर कैसे आएगा। अभी जैसे मैंने इसको राइट हैंड वाले को नीचे और लेफ्ट हैंड वाले को ऊपर को होल्ड करा है, और होल्ड करने के बाद ये आपका जो trolley का चैनल देख रहे हो, ये ऑटोमेटिक अभी लॉक खुल चुका है। अभी आपका इसको बाहर निकालना है। ये देखिए ये लॉक खुल चुका है, यहाँ से बाहर आ गया है। अब आप इसको ईजीली बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए इजीली कैसे ये अपने जो बास्केट का जो कैबिनेट है उससे बाहर आ गया है। ये आपका trolley है यानी कि बास्केट है, ये इससे इजीली बाहर आ गया है। अब आपको इसको जो लगाना है, लगाने का प्रोसेस सेम है, जो निका बाहर निकालने का प्रोसेस है वो इस अंदर डालने का है। अब ये जो अपनी चैनल है, अब इनको आपको 2-2 3-3 इंची बाहर रखना है।
जैसा आप देख रहे हो ना video में, दो से तीन इंच बाहर रखना है दोनों चैनल को, बास्केट का है। और ये जो मैंने आपको बताया था दो से तीन इंच बाहर रखना है। अब आपको करना क्या है, ये जो आप गैप देख रहे हो, मैं आपको जूम करके पहले पास से दिखा देता हूँ। ये जो आप गैप देख रहे हो ना, ये एक ये ऊपर है और एक ये नीचे है। तो इस गैप के अंदर अपने को ये जो चैनल का जो आगे का हिस्सा होता है, ये वाला, ये वाले जो, जो गैप है ये इसी के बराबर होता है जो आप इसमें देख रहे हो। इसी के अंदर अपने को ये दोनों रखने हैं, यानी कि ऊपर ये और सेम लेफ्ट वाले पे भी ये। तो ये देखिए, ये प्रॉपर इसके अंदर रखना है और इसको एक ही बार में अंदर नहीं करना है, एक बार में अंदर नहीं करना है। इसको धीरे धीरे सीधे हाथ से बराबर एक दो तीन, ये दो तीन बार में आपका जो ड्रॉवर है वो अंदर चला जाएगा। आप, आप इसको देख सकते हो, ये अपना ऑटोमेटिक वर्क कर रहा है। आप इसको देख सकते हैं, ये प्रॉपर वर्क कर रहा है और बहुत ही स्मूथ चल रहा है। ये देखिए, ये जो मैंने आपको गैप बताया था ये वाला। तो I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप काफ़ी संतुष्ट होंगे। अगर video पसंद आ जाए तो video को लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग video अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तो आज की video में फ़िलहाल इतना ही। जय हिंद।